चुका है और बहुत से लोग इस समय नई कार खरीदने का मन बना रहे हैं। अगर आप भी नई कार की तलाश में हैं, तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साथ अपकमिन कार्स की, जो अगले तीन महीनों में इंडिया में लॉंच होने वाली है। इसमें आपको लॉंच डेट, फीचर्स, इंजन स्पेसिफिकेशन्स और प्राइसिंग की जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं, आज की वीडियो और सबसे पहले बात करेंगे नंबर साथ पोजीशन की कार्की। नंबर सेवन पोजीशन पर इंजी ग्लॉस्टर फेसलिफ्ट आती है। एंजी ग्लॉस्टर फेसलिफ्ट की काफी लंबे समय से ही टेस्टिंग चल रही है, जिसकी वजह से टेस्टिंग के दोरान ग्लॉस्टर फेसलिफ्ट के काफी सारे स्पाइसॉट्स देखने को मिले। रूमर्स की माने तो चाइनीज कंपनी की ओर से आने वाली Maxis D19 को ही एंजी ग्लॉस्टर फेसलिफ्ट के नाम से इंडिया मार्किट में लॉंच किया जाएगा। हाला की नई एंजी ग्लॉस्टर रेगुलर ग्लॉस्टर के मुकाबले कम्प्लीटली चेंज रहने वाली है। फ्रंट में शार्प ग्रिल, बिग साइज बंपर लेवल टू अडस पैनॉमिक संरूफ और रेडिसाइन एक्सिटीरियर देखने को मिलेगा। इंजन स्पेसिफिकेशन्स के अंदर आप सभी को वही इंजन देखने को मिलेंगे यानी एक टू लीटर डीजल इंजन। साथ ही एक टू लीटर टर्बो डीजल इंजन भी कंटिन्यू कर आया जाएगा जोकि मैन्यूल ए, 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 टी और, डी, सी, टी, गियर बॉक्स के साथ में प्रेयर होगा। इंटीर भी इस गाड़ी के। इस बार काफी सारे अपडेट्स एंड मॉडिफिकेशन्स के साथ में आएगा जैसे की लेदर इट अपोलोजिस्ट्री, नई बड़ी साइस की स्मार्ट इंफो सिस्टम जैसी कई सारे प्रीमियम फीचर्स गाड़ी के अंदर इंबिल्ट रहेंगे। बाकी इस गाड़ी की प्राइसिंग की बात कर ले तो नई एमजी दो हजार चौबीस की प्राइसिंग पांच लाख रुपए ज्यादा देखने को मिल सकती है। ज्यादा एनहांस और बहतर है। कर दी जाएगी। फ्रंट के अंदर आपको 360 डिगरी कैमरा और लेवल टू सिस्टम भी देखने को मिल जाएगा। प्राइसिंग की बात करें तो ग्रैंड विटारा सेवन सीटर की स्टार्टिंग प्राइस दस लाख रुपए से इंडियन स्पेसिफिकेशन के अंदर कोई अपडेट नहीं होगा। रेगुलर इंडियन को ही कंटिन्यू करा जाएगा। इंटीर में भी ऐसे कोई खास अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। हाला कि सिस्टम की यू आई को और भी ज्यादा बेहतर कर दिया जाएगा और इस गाड़ी का लाउंच दो हजार चौबीस में नवंबर महीने तक कर दिया जाएगा। नंबर फाइफ पोजीशन पर रेनॉल्ट अरकना आती है। रेनॉल्ट अरकना के प्रीमियम लुक्स एंड डिजैन के साथ साथ हाइब्रिट पावर दस के साथ में इंडिया मार्किट के अंदर लॉंच होगी। अगर आपको लगजरी फील्ड चाहिए और साथ ही भी चाहिए तो इस गाड़ी का वेट डेफिनिटली कर सकते हैं। फ्रंट का जो लुक्स इंडिजैन काफी ज्यादा स्टाइलिश रहेगा बाकी इस गाड़ी के अंदर आपको सन रूफ है। ग्राउंड क्लिरेंस और लेवल टू भी देखने को मिलेगा। इस गाड़ी की प्राइसिंग 15 लाग से लेकर 20 लाग तक की रखी जाएगी। इंजन स्पेसिफिकेशन के अंदर एक एक दशमलव 6 लीटर फॉर सिलिंडर टेक हैब्रिट पेट्रोल इंजन अवेलेबल करवा दिया जाएगा, जो की मैन्यूल सी वी टी और इसी वी टी गियर बॉक्स के साथ में पैर होगा। टेकनिकल फीचर्स में लगभग सभी तरह के अडवांस्ट और प्रीमियम फीचर्स देखने को मिल जाएंगे जैसे 10.25 इंचेस की स्मार्ट इंफो सिस्टम, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर शॉक, विंड एंटिना जैसे कई सारे फीचर्स गाडी के अंदर देख ही होगा कि भारतिय बाजार में टोयोटा फॉर्चुनर नाम की फुल साइज SUV आती है, लेकिन फॉर्चुनर काफी कोस्ली कार है, जिसकी वजह से उस गाड़ी को आसानी से कोई कंसिडर नहीं कर पाता लेकिन टोयोटा अब जल्द ही टोयोटा रश नाम के एक फुल साइज SUV को इंडियन मार्केट के अंदर लॉंच करने वाली है, जिसके लुक्स एंड डिजैन तो डिसेंट रहेगा लेकिन ये गाड़ी एक फुल साइज SUV के तौर पर यह इंडिया मार्केट में लॉंच अंदर एक दशमलव पांच लीटर फॉर सिलिंडर नैचुरली एस्पिरिटेट पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, जो कि सिर्फ मैन्यूट और आटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में पैर होगा। हाला कि दोस्तों गाड़ी का इंटीरियर लुक्स एंड डिजैन थोड़ा डीसेंट हो सकता है, लेकिन फीचर्स आपको लगभग सभी तरह के प्रीमियम ही देखने को मिलें। लॉंचिंग की बात करें तो टोयोटा रश दिसंबर दो हजार चॉबीस में लॉंच हो जाएगा। यह एक प्रीमियम कॉम्पेक्ट एस्यूवी होगी, जिसमें आपको LED हेडलाइट्स, एडवांस इन्फोर्टिन्मेंट सिस्टम और ओलव हील ड्राइव जैसी सुविधाय मिलेंगी। दो हजार पच्चीस की पहली तिमाही में इसकी लॉंचिंग की उम्मीद है और इसकी अनुमानित कीमत 15 लाख रुपए से 18 लाख रुपए होगी। नंबर दूसरी पोजीशन पर न्यू जेनरेशन वेन्यो। Hyundai की यह नई पेशकश आधुनिक डिजाइन और टॉप क्लास फीचर्स के साथ आएगी जैसे पैनोर मिकसन रूफ, वायरलेस चार्जिंग और डिजिटल कंसोल। इसकी लाउंच डेट मिड़ शुन्य दो पांच हो सकती है और कीमत लगभग 9 लाख रुपए से 12 लाख रुपए के बीच रहेगी। और नंबर एक पोजीशन पर किया क्लाविस और किया साइरस। किया ने दोनों कारों में नई तकनीक और दमदार इंजन देने की योजना बनाई है। कलाविस को मिड रेंज SUV माना जा रहा है, जिसकी कीमत 13 लाख रुपए 16 लाख हो सकती है। साइरस में प्रीमियम फीचर्स और बड़े केबिन के साथ 17 लाख रुपए से 20 लाख रुपए तक की रेंज हो सकती है। तो दोस्तों, ये थी 2025 में आने वाली कुछ शांदार वन सीटर SUVs और कॉम्पेक्ट एंज है।